नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. अब यह बात सीधे कहनी पड़ेगी कि उत्तर प्रदेश में कानून का रामनाम सत्य हो गया है। मुख्यमंत्री yogiadityanath झूठे गला फाड़ते घूमते हैं कि गुंडे माफिया सारे यूपी छोड़कर भाग गए और नहीं तो उन्हें जेलों में डाल दिया गया। yogiadityanath तो हत्यारों बलात्कारियों को जेल से छोड़ रहे हैं और मजे करवा रहे हैं। गुंडे मवाली yogiadityanath की जय बोल रहे हैं। असल रामराज तो उन्हीं के लिए आया है। और रही बात बुलडोजर की, तो yogiadityanath थर-थर कांप रहे हैं उसे चलाने के नाम पर, क्योंकि आरोपी मुसलमान नहीं है। कहानी सुनकर रोंगटे खड़े हो जाएंगे। उत्तर प्रदेश के संभल जिले से एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। इधर बलात्कारी जमानत पर छूटा और उधर पीड़िता को गोली मार दी। जी हां, पीड़िता के परिवार का आरोप है कि हत्या उन्होंने ही की है जिन्होंने लड़की के साथ दुष्कर्म किया था। इस घटना को अंजाम उस समय दिया गया जब बलात्कार की पीड़िता रात को गाजियाबाद से अपनी मां के साथ वापस संभल अपने घर जा रही थी। 14 साल की छात्रा गाजियाबाद में अपने परिवार के पास रहकर पढ़ाई कर रही थी और संभल के भमौरी पट्टी गांव की रहने वाली थी। दोनों बस में सवार थे। बारिश की वजह से बस लेट हो गई थी। सौंधन गांव के पास लगभग 8 बजे दोनों बस से उतर गईं। बारिश के कारण दोनों पुलिस चौकी के पास सौंधन आदमपुर मार्ग पर टिन शेड के नीचे खड़ी हो गई। वहीं से अपने भाई को खबर की कि वो पहुंच गई है। इसके बाद छात्रा का भाई बाइक लेकर सौंधन लेने पहुंचा, लेकिन बारिश तेज होने की वजह से वो तुरंत रवाना नहीं हुए। बारिश थोड़ी कम हुई तो रात करीब 10:30 बजे वो अपनी मां और बहन को बाइक पर बैठाकर घर लौटने लगा। भाई ने बयान दर्ज करवाया है कि जब वो गांव के पास पहुंचे तो पीछे से आई एक तेज रफ्तार कार ने ओवरटेक करके बाइक रुकवा ली। बयान के मुताबिक उस कार में बहन से दुष्कर्म का आरोपी रिंकू अपने मामा पप्पू के साथ मौजूद था। उन्होंने कार से उतरकर तीनों को घेर लिया। घेरने के बाद एक गुंडे ने पीड़िता के बाल पकड़कर खींचे और दूसरे ने गोली बरसानी शुरू कर दी। एक गोली छात्रा के सीने में मारी और एक सिर में। आरोपी घटना को अंजाम देकर मौके से फरार हो गए। लड़की की वही मौत हो गई। तो ये है yogiadityanath का बुलडोजर राज। बुलडोजर तो जरूर चल रहा है, लेकिन कानून और व्यवस्था की छाती पर। आपको बता दें कि रिंकू के खिलाफ फरवरी 2023 में छात्रा के अपहरण और दुष्कर्म का मामला दर्ज हुआ था। तब से वो जेल में था और कुछ ही दिन पहले जमानत पर छूटकर बाहर आया था। परिवार का कहना है कि मुकदमा दर्ज कराने से बौखलाए हुए रिंकू ने बेटी को गोली मार दी।
जरा सोच कर देखिए कि इस मामले में आरोपी मुसलमान होता या यही पश्चिम बंगाल या कर्नाटक या हिमाचल प्रदेश में हुआ होता, अब तक क्या से क्या हो गया होता। टीवी चैनल वाले उसे राक्षस, जल्लाद सब बता चुके होते, बुलडोजरों का काफिला रवाना हो गया होता और मुख्यमंत्री गला फाड़ रहे होते कि देख लो आरोपी का नाम। लेकिन अभी सब सन्नाटे में डूबे हुए, जैसे किसी को कोई फर्क ही नहीं पड़ता। एक निठल्ली पुलिस इतने सबूत पेश नहीं कर पाती कि मिलॉर्ड इस आदमी को छोड़ देना छात्रा की सुरक्षा के लिए ठीक नहीं है, ऐसा मत कीजिए। जानते हैं क्यों? क्योंकि जब तक आरोपी मुसलमान न हो, yogiadityanath जिस किस्म की राजनीति करते हैं उन्हें मजा नहीं आता और ये सारी व्यवस्था कुछ लोगों के मजे के लिए बनाई जा रही है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।